हाय एवरीवन, कैसे हो यार सभी लोग, कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई? कमेंट करके बताओ कि आज क्या पढ़ने वाले हो। तो आज मुझे कल एक बच्चे ने डीएम किया Instagram पे कि भैया Rotation के बारे में कुछ बता दो यार, Rotation कैसे पढ़ना बड़ी दिक्कत होती है, है ना। तो आपको भी अगर कोई क्वेश्चन वगैरह मुझसे पूछना हो या कुछ भी जानना हो ना, तो या तो आप मुझे ट्वीट कर दो या फिर आप मुझे Instagram पे एट कल्पित डॉट वीरवाल पे आप पिंग कर सकते हो, वहाँ पे मैं देख के वीडियो बना लेता हूँ, है ना। डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दिए हुए हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं Rotation के बारे में, तमाम बातें करने वाले हैं। पहले मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। मेरा एक नया चैनल मैं खोल रहा हूँ JEE से रिलेटेड ही लाइव एक टेस्ट सीरीज़ के बारे में मुझे अनाउंसमेंट देनी थी। RBD क्यों टफ होता है, टॉप मिस्टेक्स लोग क्या करते हैं Rotation पढ़ने में, इन चीज़ों को रिजॉल्व कैसे करना है, सॉल्व कैसे करना है, कौन सी बुक्स और रिसोर्सेज बेस्ट हैं, कौन कौन से टॉपिक्स ईजी है, हार्ड है जिनको आप पहले पढ़ सकते हो, और लास्ट में रिवीजन कैसे करना है इस चीज़ का। तो सबसे पहले यार, अगर आपने अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हो, don't forget to check AcadBoost app. For those of you don't know me, I am Kalpit Veerwal, currently studying in IIT Bombay and I am also I was also the rank one in JEE 2017। बहुत बार बोल दिया है बट ठीक है। LIVE Channel, सो गाइस मैं एक रेवोल्यूशनरी कॉन्सेप्ट ला रहा हूँ, ये आज तक यूट्यूब पे किसी ने नहीं किया है। मैं एक LIVE Channel खोल रहा हूँ, है ना। LIVE Channel मतलब वहाँ पे आके मैं लाइव स्ट्रीम किया करूँगा, ज़्यादा नहीं, हफ्ते में एक बार या कुछ ब्लॉग्स वगैरह है। ये लाइव वाला कॉन्सेप्ट है ना, काफ़ी बड़े बड़े यूट्यूबर्स, कैरी मिनाटी है, आपके प्यूडीपाई, इन्होंने आज तक सोचा तक नहीं इस चीज़ के बारे में, है ना। तो ये काफ़ी एक मतलब आई I T है ना, तो बिग ब्रेन है, उसकी एक इनोवेटिव सोच है ये, है ना। बाकी I don't think YouTube पे कोई करता है लाइव स्ट्रीम वगैरह, बट ठीक है। <laughs> टेस्ट सीरीज़, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक जाके उस पर सब्सक्राइब कर सकते हो, जल्दी से कर देना है। और उसका पहला लाइव स्ट्रीम मैं करूँगा इसी वीक करूँगा, most probably test series number one के बाद। तो टेस्ट सीरीज़ में काफ़ी बच्चे तेज़ी से एनरोल हो रहे हैं। first test twenty four May को है, ये आप मिस नहीं करना चाहते हो। जो बच्चे कोर्सेज लेते हैं उनके लिए फ्री है, जो बच्चे ऑलरेडी एनरोल थे उनके लिए फ्री है। एक दो दिन में हम ऐड कर देंगे आपको उस कोर्स के अंदर, और बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज होगी, मैं खुद बनाऊंगा और मज़ा आएगा, ठीक है। मिनिमम टू मिनिमम हम फोर टेस्ट कराएंगे और हो सकता है छः सात भी करा दे, डिपेंडिंग ऑन स्टूडेंट की डिमांड। तो आपको पूरी एनालिसिस मिलेगा, सॉल्यूशन मिलेगा, आपके मार्क्स मिलेंगे और आपकी परसेंटाइल वगैरह सब हम पब्लिश करके देंगे, है ना। सो बहुत सही होने वाला है। और वो परसेंटाइल होगी, काफ़ी अच्छी परसेंटाइल होगी, क्योंकि हमारे यहाँ पे ऑल इंडिया से बच्चे पढ़ते हैं, इसीलिए all INDIA TEST SERIES नाम है, और काफ़ी बड़ा एक यूज़र बेस है, है ना। तो आपको मज़ा आएगा उस चीज़ में, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में जाके आप एनरोल कर सकते हो। अगर केवल टेस्ट सीरीज लेनी तो नाइन नाइन्टी नाइन में मिल रही है, उसमें अगर आपको पूरे दो महीने के लिए टेस्ट मिल रहे हैं, हर हफ्ते एक टेस्ट होगा संडे संडे को मोस्टली, मुझे लगता है काफ़ी अच्छी डील है ना। और आप कोर्सेज लेना चाहो तो कोर्सेज का फ्री है, अभी ले लो यार। बाद में पता है बच्चे क्या करते हैं, लास्ट के अंदर फिर पैनिक करते हैं, लास्ट में एक महीना बच्चा होता है तब लेते हैं, पंद्रह दिन बचे होते हैं तब लेते हैं, भाई तब कुछ नहीं हो पाएगा। करने को तब कर सकते हो, लेकिन अभी टाइम है तो अभी करो ना। अभी उसको पढ़ के आप एनसीईआरटी पीवाई के लगा लोगे ना, JEE 2020 वाले बच्चे, बहुत मजा जाएगा, बहुत मजा आ जाएगा। जल्दी से जाओ, टेस्ट सीरीज ले सकते हो, लो, मजा आएगा। ट्वेंटी फोर्थ मेरे को पहला टेस्ट है, उसके बाद भी अवेलेबल रहेंगे टेस्ट, कितनी बार दो, लेकिन उस समय देने में ज़्यादा मज़ा होता है, ठीक है। पूरे दिन टेस्ट चलेगा, आपको जब देना हो दो तीन घंटे में, उसके बाद हम अगले दिन रिजल्ट पब्लिश करेंगे। बट बेस्ट यही है कि आप पहले से लेकर ट्वेंटी फोर्थ को लाइव देना, ठीक है। तो LIVE Channel की बात हो गई।
टेस्ट की बात हो गई। अब बात करते हैं अपन RBD की कि RBD टफ क्यों होता है, है ना। टफ है, JEE के अंदर आ रहा है तो टफ है, है ना। टफ क्या होता है, बट एनीवे कंटेंट बनाना है तो RBD टफ इसलिए होता है मेरे भाई, सीरियस बात करते हैं, क्योंकि देखो RBD से RBD एक तरह से मैकेनिक्स का एंड गेम है, वो मैकेनिक्स का थैनोस है। क्यों? उससे पहले की जितनी भी चीज़ें हैं ना सब आपको काम आने वाली है। आपका काइनेमेटिक्स काम आएगा रोटेशनल काइनेमेटिक्स में, एनएलएम काम आएगा आपके Torque और जो डायनेमिक्स के क्वेश्चन आते हैं उनमें काम आएगा, वर्क पर एनर्जी तो दबा के काम आएगा, ग्रेविटेशन दबा के काम आएगा, क्योंकि कई बार ग्रेविटेशन में Rotation घुसा देते हैं वो लोग, है ना। इस तरह की चीज़ें बहुत सारी हो जाती है। और इवन आपका ये मोमेंटम तो बहुत सारा यूज होता ही है, प्लस उसमें टॉपिक्स बहुत सारे हैं। जैसे अगर आप देखो हर चैप्टर के अंदर दो या तीन सेंट्रल टॉपिक्स होते हैं। काइनेमेटिक्स में क्या क्या है, काइनेमेटिक्स के इक्वेशन, इंटीग्रेशन वाले क्वेश्चन, ग्राफ वाले क्वेश्चन और प्रोजेक्टाइल मोशन, बस। एनएलएम के अंदर क्या है, सेकंड लॉ, बस और कुछ भी नहीं है। फ्रिक्शन और मान लो उसके अंदर ज़्यादा ज़्यादा। वर्क पावर एनर्जी में work work energy theorem, energy conservation और एक बाकी सब चीज़ें मिला के एक क्वेश्चन और एक चैप्टर और मान लो। तो कुल मिला के दो तीन दो तीन टॉपिक ही हैं। इसके अंदर गिनो, इसके अंदर पहले rotational kinematics, moment of inertia, torque, angular momentum, angular momentum conservation एक नया टॉपिक और आ जाता है, फिर Rotation की डायनेमिक्स वाले क्वेश्चन, एनएलएम वाले, फिर आपका Rolling मोशन हो गया, और भी बहुत सारी चीज़ें आ जाती है I guess. तो कुल मिला के छः सात टॉपिक्स हो गए नए नए, तो यह टॉपिक टफ हो गया। प्लस ये लंबा बहुत है, है ना, लंबा हो ही गया, टॉपिक ज़्यादा है तो। और एक चीज़ इसमें ये भी है कि क्वेश्चन थोड़े से टफ भी बनते हैं, क्योंकि इसमें क्या बाकी सारी चीज़ें कंबाइन हो जाती है, तो ये सारी चीज़ें, सारे इन्फिनिटी स्टोन मिलके बहुत एक टफ सा चैप्टर ये बन गया है, है ना। और एक और मुझे लगता है हवा भी बन गई है बच्चों के दिमाग में, भाई Rotation है भाई, RBD है, अब क्या करें, है ना। तो वो सब चीज़ें होती है, I think इस वजह से टफ लगता है लोगों को। और टॉप मिस्टेक्स क्या करते हैं बच्चे वो मैं बता देता हूँ इसमें। पहली मिस्टेक करते हैं जो क्लासिक मिस्टेक है पूरे JEE प्रिपरेशन की, डर जाना, है ना। जो डर गया वो मर गया, JEE प्रिपरेशन का एक ही मामला है। तो आपको डरना नहीं है यार RBD से, चैप्टर ही तो है, क्या कर लोगे उसका, है ना। चैप्टर ही है और उसकी एक हवा बनी हुई है कि बहुत टफ है। टफ नहीं है, मेथोडोलॉजिकल चलोगे, मैं जो बता रहा हूँ वो करोगे तो आपको सही लगेगा। अगर वीडियो पसंद आ रही तो लाइक करना अभी तक, है ना, ठीक है, कोई बात नहीं। हाँ, ये आपकी टॉप मिस्टेक होती है। एक और चीज़ जो मुझे लगता है वापस से टॉप मिस्टेक है वो है कि इसको कॉन्सेप्चुअली नहीं समझना। कॉन्सेप्चुअली समझना मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि हर टॉपिक को समझना है, बट ये एक ऐसा टॉपिक है और पूरी फिजिक्स एक ऐसा टॉपिक है जिसको आपको बहुत डीपली समझना होता है कि हम जो चीज़ कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं, क्यों। आप हो सकता है कि यार सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक ले आओगे रट रट के या कॉपी करके क्वेश्चन, आपको अगर एट्टी परसेंट पे जाना है, टॉप रैंक्स लानी है, टॉप एनआईटी, टॉप आईआईटी में जाना है, आईआईटी बॉम्बे दिल्ली भूल जाओ अगर आपकी कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग नहीं, अगर रट रट के काम चला रहे हो ना कि यार क्वेश्चन याद कर लिए, दस हज़ार क्वेश्चन लगा लिए, उससे आईआईटी बॉम्बे दिल्ली नहीं निकलने वाला है। उससे आप पहुंचोगे कहाँ पे, ज़्यादा से ज़्यादा पहुँच जाओगे कहीं, है ना, टीयर टू टीयर थ्री में पहुँच जाओगे। तो आपको कॉन्सेप्चुअली समझना होगा, क्योंकि नया क्वेश्चन तभी कर पाओगे आप। नया क्वेश्चन आता है JEE Advanced में, JEE Main में भी नए क्वेश्चन आते हैं काफ़ी सारे, वो तब होंगे जब आपके कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग है, तो वो करना है, है ना। ये आपकी टॉप मिस्टेक्स हैं।
ठीक है, तो क्या क्या बताया मैंने, एक तो पहले डर जाना, दूसरा कि क्वेश्चन प्रैक्टिस करते जाना लेकिन कॉन्सेप्ट को नहीं समझना है ना। और एक और चीज़ जो मुझे लगता है वो ये है कि यार पहले के टॉपिक्स क्लियर नहीं और आगे बढ़ गए, जैसे एनएलएम ही तुम्हारा क्लियर नहीं है, एनएलएम आपको आता नहीं अच्छे से, या मोमेंटम आपको आता नहीं और आप बैठ गए क्या करने, Rotation करने, कुछ भी नहीं होगा, समझ में नहीं आएगा, पहले का भी रोगे अभी भी रोगे, है ना। तो पहले की चीज़ें क्लियर करके फिर आप आगे बढ़िए। ओके, ये आपकी हो गई कि मिस्टेक्स रिजॉल्व क्या, हाँ अब इनको रिजॉल्व कैसे करना है। तो देखो भाई, पहली बात यार डर तो निकाल दो। मैं बता रहा हूँ Rotation फिजिक्स का इलेवेंथ का शायद one of the toughest chapter है, बिल्कुल है, लेकिन इससे क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा आते हैं। आपको मैं बता देता हूँ JEE Main के अंदर मिनिमम टू मिनिमम दो क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे Rotation के, और एवरेज तीन आते हैं, दो से चार, दो से चार क्वेश्चन आ जाते हैं आपके Rotation के। बहुत बड़ा वेटेज है अगर आप देखो तो। ऑलराइट, इसके अलावा और ये और ये सबसे टफेस्ट चीज़ है, तो अगर आप Rotation के तीन क्वेश्चन बना लेते हो ना मेंस में, यानी कि बाकी जो पाँच छः क्वेश्चन और आएंगे मैकेनिक्स से वो भी आप बना लोगे। तो अगर आपका Rotation क्लियर है, यानी आपका एनएलएम, वर्क बायोलॉजी, काइनेटिक्स सब क्लियर है, तो दस क्वेश्चन आपके JEE Main में ऐसे ही बन गए। ऑलराइट, क्या समझ में आ रहा है इतना? तो ये बात है। और एडवांस के अंदर तो और ज़्यादा वेटेज है, एडवांस में आपको कई बार पैसेज मिल जाते हैं Rotation के, तो चार से पाँच क्वेश्चन तक आ जाते हैं JEE Advanced में कई बार। तो ये टॉपिक में इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा है, लेकिन रिटर्न भी बहुत अच्छा है। इन्वेस्टमेंट लगेगा आपको, एक महीना पढ़ना पड़ेगा इसको। बाय the way जो बच्चे JEE 2020 वाले हैं ना, आपने अगर ये चीज़ें नहीं पढ़ रखी हैं पहले से तो भाई अभी मत बैठ जाना Rotation पकड़ने। मतलब अगर आपका JEE जस्ट होने वाला है ना तो पकड़ के मत बैठ जाना इसको, वरना घबरा जाओगे और कुछ नहीं होगा। आपको तब पढ़ना है जब या तो आपकी ये वीडियो तब फॉलो करनी चाहिए कि JEE में छः महीने से ज़्यादा बचे हों। अगर कम टाइम बचा है तो थोड़ा सा पढ़ रखा है तो बात करते हैं, वरना बिल्कुल जीरो पे हो तो बिल्कुल स्टार्ट मत कर देना एकदम से ना, थोड़ा लंबा टॉपिक है तो टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा। इलेवेंथ में हो तो यार एक महीना डालना पड़ेगा इसके अंदर, एक महीना आपको रोज़ रोज़ थोड़ा थोड़ा पढ़ना पड़ेगा, तब जाके क्लियर होगा Rotation. लेकिन फिर तीन चार क्वेश्चन प्लस पूरा मैकेनिक्स भी क्लियर होगा। तो डरो मत इससे, इसमें टाइम देना है और रिटर्न भी आएगा। JEE टॉपर्स जितने भी होते हैं उनका Rotation बड़ा स्ट्रॉन्ग होता है, उनका इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म बड़ा स्ट्रॉन्ग होता है, क्योंकि ये हाई वेटेज टॉपिक्स होते हैं। राइट, क्या यहाँ तक आपको बात समझ आ रही है? समझ आ रही है तो लाइक करना। हाँ, इसके अलावा एक और बात, कॉन्सेप्ट को कैसे स्ट्रॉन्ग करना है। देखो कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग करने के लिए मैं बुक की भी बात कर देता हूँ थोड़ी। सबसे बेस्ट है कि आप एच सी वर्मा बिल्कुल बिल्कुल पढ़ा करो, है ना, एच सी वर्मा बिल्कुल पढ़ा करो। और जो बच्चे हमारे साथ पढ़ रहे हैं AcadBoost पे, उनको तो मैं क्लियर करवाते ही हूँ। जो इलेवंथ रिवीजन कोर्स लेके बैठे उनको पता होगा कि मैंने Rotation काफ़ी अच्छे से कवर करवाया है, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करवाए हैं, तो वो आप देख सकते हो, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। बट एनीवे मैं कह रहा था कि आपको एच सी वर्मा से पढ़ना है और एकदम कॉन्सेप्चुअली पढ़ना है, आपको हर एक चीज़ समझनी है कि Torque ऐसे क्यों लगा, इसकी डायरेक्शन ऐसे क्यों हुई, Rotation में हम ये एक्सिस कंसिडर क्यों कर रहे हैं। जब तक आपको कोई चीज़ में हल्का सा भी डाउट है ना, तब तब जाके पीछे जाके वापस पढ़ो। मतलब आपके अंदर इतनी क्लैरिटी होनी चाहिए, आपको कोई बोले भाई Moment of Inertia पढ़ा, आप उसको पूरा समझा दो, डराइव करके बता दो, ये ले भाई ये Moment of Inertia, जा क्या कर लेगा, है ना। इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए आप में। जब तक इतना नहीं है ना, वापस जाके पढ़ो। और बेस्ट सोर्स है आपका एच सी वर्मा। अगर आप कोचिंग जाते हो तो वहाँ का भी कर सकते हो, या हमारे वीडियोस भी देख सकते हो इलेवंथ रिवीजन में जो इनरोल्ड है वो लोग, है ना। तो ये चीज़ है। और पहले के टॉपिक्स भाई क्लियर कर लो, बेस्ट सबसे इंपॉर्टेंट एडवाइस ये है कि एनएलएम क्लियर करो, काइनेमेटिक्स क्लियर करो, वर्क पर एनर्जी क्लियर करो, ग्रेविटेशन क्लियर करो, मोमेंटम क्लियर करें, उसके बाद आप आगे बढ़ के Rotation सॉल्व कीजिए। आधा काम आपका यहीं सॉल्व हो जाएगा। अगर ये क्लियर है ना, आधा रेजोल्यूशन आपका यहीं हो गया, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी, है ना। तो यार ये कुछ बातें थी, रिजॉल्व कैसे करना है। Books and important resources, books and important resource में देखो, बुक्स आपको बताता हूँ पूरी JEE फिजिक्स के अंदर मैं एक ही रिकमेंड करता हूँ आपकी एच सी वर्मा, उतनी बहुत बुक है, वो बहुत गॉड लेवल बुक है। उससे अगर आपने उसकी थ्योरी प्लस उसके क्वेश्चन सारे बना ली ना, काम हो गया। जिस बच्चे से एच सी वर्मा के 80% पीछे वाले आंसर बन गए ना, वो बच्चा JEE फोड़ के आ गया, बता रहा हूँ। 80% अभी जिससे बन रहे हैं, अब आ-, आगे जाओगे तो 100% भी होंगे, बट अभी होने चाहिए। तो मेरा ये रिकमेंडेशन रहेगा बुक्स एंड रिसोर्सेज के नाम पे आप एक तो अपने कोचिंग की शीट बिल्कुल लगाओ, कोचिंग जाते हो तो अगर आप हमारे साथ पढ़ते हो AcadBoost पे तो हम भी आपको क्वेश्चन बैंक्स वगैरह देंगे, डिपेंडिंग ऑन आप कौन सी क्लास वगैरह में इनरोल्ड हो या कौन सा कोर्स है, उनको लगाओ, उनको लगाओ यार, है ना, उनको अच्छे से लगा लो, आधा काम वही हो गया। उसके बाद एक एच सी वर्मा की रीडिंग कर लो अच्छे से समझ समझ के, एंड उसके बाद आप क्या करो कि उसके क्वेश्चंस लगा लो। एच सी वर्मा के सॉल्व एग्जाम्पल बहुत आ हा हा अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, है ना, मज़ा आ जाएगा एकदम। उनको लगाओ। एच सी वर्मा के बैक वाले क्वेश्चन लगाओ, आई थिंक 85 के आसपास क्वेश्चन है एच सी वर्मा में, बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं, ईजी टू मीडियम और हार्ड भी होते हैं वो, उनको आप लगाइए। इसके बाद अब बच्चे क्या करते हैं, तीन चार किताब और लगा लेते हैं कि एच सी वर्मा भी लगा ली, अच्छा अब मैं ये वाली बुक लगाऊंगा, इस ब्रांड की बुक लगाऊंगा, इस ब्रांड की बुक लगाऊंगा। नहीं, एच सी वर्मा अगर आपसे हो गई है, देखो पहला स्टेप है कि कोचिंग की किताब बेस लेवल है, फिर एच सी वर्मा पे थोड़े गए और कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग, अब तुम इसी लेवल पे रह के क्यों किताब लगा रहे हो? अगर या तो लगानी है तो ऊपर जाओ, इरोडोव लगा लो, है ना। सबसे पहले कोचिंग का माल एकदम क्लियर लगाना है, फिर एच सी वर्मा का माल लगाना है, फिर इरोडोव पे जाना है। ऑलराइट, ठीक है, ये समझ में आ रहा है इतना? इरोडोव मतलब ठीक है, सब बच्चों के लिए नहीं होती है, बट अगर आप इलेवेंथ में जस्ट आए हो या आप ट्वेल्थ में आने वाले हो तो लगा सकते हो, है ना। बाकी coaching plus H C Verma enough है। अगर आपको JEE टॉप करना है कि भाई मेरे को तो फुल मार्क्स लाने हैं, मेरे को तो ए I R one चाहिए, टू चाहिए, तो इरोडोव लगाओ, बिल्कुल लगाओ, है ना। बुक्स एंड रिसोर्सेज, ज़्यादा बुक्स में मत घुस जाना भाई, सबसे बड़ी गलती है JEE प्रिपरेशन की, सबसे बड़ी गलती यही है, ज़्यादा बुक, चार, चार बुक लगा रहे हैं, एक भी ढंग से नहीं आती, चार बुक लगा रहे हैं, नहीं। टॉपिक्स, ईजी टॉपिक्स कौन कौन से हैं? देखो Moment of Inertia ईजी भी है, एक दिन में समझ में आ जाता है Moment of Inertia क्या है। मैंने जैसे अपने इलेवेंथ विजन कोर्स में एक वीडियो में बताया Moment of Inertia, है ना। और उसके क्वेश्चन भी बहुत ईजी आते हैं, क्वेश्चन बहुत ईजी आते हैं उसके, मतलब ईजी इन द सेंस कि अगर आपको चीज़ आती है तो आप कर लोगे। और एक question JEE Main plus advance में ऑलमोस्ट हर साल आता है, दोनों को मिला दोगे एक ना क्वेश्चन आएगा JEE Main प्लस एडवांस में। तो टॉपिक का वेटेज भी है ही, क्योंकि अगर आपको गारंटी है कि यार एक दिन के टॉपिक से क्वेश्चन आ रहा है तो करो ना उसको, है ना। तो मोमेंटम एक, ये सॉरी Moment of Inertia एक ईजी टॉपिक है। रोटेशनल काइनेमेटिक्स से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं, बट वो ईजी है, काफ़ी ईजी है। मतलब लाइक वो अगर आपने काइनेमेटिक्स स्ट्रॉन्ग है तो एक दो घंटे में समझ के आप कर लोगे क्वेश्चंस। इसके अलावा आपके जो N L M based questions होते हैं ना Rotation में, उनसे काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं, बट अगेन थोड़ा सा वो टफ है अगर आपका एन एल एम स्ट्रॉन्ग नहीं तो। एन एल एम अगर स्ट्रॉन्ग हो गया है तो आप डायनेमिक्स वाले क्वेश्चन भी लगा सकते हो। Rolling मोशन टफ चीज़ है, Rolling मोशन समझना टफ होता है, सबके बस की बात नहीं होती है वो एकदम से, है ना, क्योंकि उसमें समझ में नहीं आता कि पॉइंट्स कैसे घूम रहे हैं, कहाँ पे फ्रिक्शन किधर लगा है, बच्चे कंफ्यूज होते हैं। तो रो-, Rolling मोशन थोड़ा आपको लास्ट में पढ़ना है जब बाकी चीज़ें क्लियर हो जाए।
डायनेमिक्स वाले क्वेश्चन तब पढ़ने जाए एल अच्छा हो जाए। आपको पहले क्या लगाना है, काइनेमेटिक्स हो गया आपका, Angular Momentum Conservation हो गया आपका, ये Moment of Inertia हो गया। ये क्या सिंपल सिंपल चीज़ है, इनको आप पहले कर सकते हो। इनसे क्वेश्चन भी आता है, जैसे मोमेंटम से क्वेश्चन आएगा, Angular Momentum Conservation से दोनों मिला के क्वेश्चन आएगा, तो दो क्वेश्चन की गारंटी तो हो गई। अगर दो टॉपिक पढ़ लिए, मेन प्लस एडवांस में एक एक क्वेश्चन ऑलमोस्ट एवरेज सबसे आएगा, तो ये आप ईजी टॉपिक्स में पढ़ सकते हो। रिविजन, रिविजन कैसे करना है, ऑल राइट। सो रिविजन में आपको मैं बताता हूँ कि Rotation का रिवीजन आपको करना है प्रॉब्लम सॉल्विंग करके, और तगड़ी वाली प्रॉब्लम सॉल्विंग करनी है। जितना कर सकते हो उससे दस परसेंट टफ क्वेश्चन लगाओ। अगर कोचिंग की शीट हो रही है तो एच सी वर्मा लगाओ, एच सी वर्मा हो रही है तो इरोडो लगाओ, इरोडो हो रही है तो पी वाई क्यू लगाओ, है ना, इस तरह का करते जाओ। इसमें आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग करने को क्यों कह रहा हूँ, बाकी जगह मैं थ्योरी पढ़ने को भी कहता हूँ, क्योंकि Rotation ऐसा टॉपिक है उससे थ्योरेटिकल क्वेश्चन कोई खास आता नहीं है इतना। JEE में देखना थ्योरेटिकल क्वेश्चन बहुत कम आता है, Angular Momentum Conservation पे शायद आ जाए, बाकी उस पर मेनली न्यूमेरिकल आएगा। और अगर आप Rotation का न्यूमेरिकल सॉल्व करते हो ना, अगर आपने लेट से सौ न्यूमेरिकल प्रैक्टिस कर ली, एक संडे था सौ क्वेश्चन लगा लिए Rotation के बैठ के, उसमें आपने काइनेमेटिक्स के दस क्वेश्चन लगाए होंगे, उसमें आपने एनएलएम के बीस क्वेश्चन लगा लिए, फ्रिक्शन के पाँच क्वेश्चन लगा लिए, वर्क एनर्जी के पाँच क्वेश्चन लगा लिए, है ना, ग्रेविटेशन के दस क्वेश्चन लगा लिए, इस तरह से ऑटोमेटिक हो जाता है क्योंकि उसमें सब चीज़ें इन्वॉल्व होती है। ये थैनोस है, इसको अगर आपने कर लिया ना तो बाकी जो नहीं आते ये सब तो अपने आप हो जाएंगे, ठीक है, समझ रहे हो। डिफिकल्ट चीज़ कर ली तो ईजी चीज़ ईजी हो गई, वो वाली बात है। तो रिवीजन में प्रॉब्लम सॉल्विंग करनी है, मासिव तरीके से करनी है, एकदम बहुत दबा के प्रॉब्लम सॉल्विंग करनी है, ठीक है, इतना समझ आ रहा है। तो ये मेरी वीडियो थी, समराइज़ करूंगा। LIVE Channel पे जरूर चले जाना। LIVE Channel ये इंडिया में नहीं पूरे वर्ल्ड में पहली बार हो रहा है। प्यूडीपाई को भी नहीं पता है, कैरी मिनाटी को भी नहीं पता है, ये मेरा ओरिजिनल कॉन्सेप्ट है, ठीक है। जाओ सब्सक्राइब करो, मैं यहाँ पे लाइव स्ट्रीम करूँगा। पहली लाइव स्ट्रीम आपके टेस्ट नंबर वन के बाद होगी, उसका मैं थोड़ा कुछ बच्चों का रिजल्ट बताऊंगा कि क्या एवरेज स्कोर वगैरह रहा है, क्या बच्चों को जानना चाहिए था। तो ये चीज़ AcadBoost वाले बच्चे तो देखो ही, और बाकी बच्चे जो हैं आप भी देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। डिस्कशन तो पेपर का शायद लाइव करना थोड़ा अजीब हो जाता है, बट मैं बच्चों के डाउट वगैरह सॉल्व करूंगा। तो आप चैट में जो डाउट पूछोगे ना, लाइव चैट वगैरह में होती है ना वो सब, है ना, वो सब भी आप कर सकते हो, ठीक है। टेस्ट सीरीज़ की बात करें, टेस्ट सीरीज़ या ट्वेंटी फोर्थ मे को हो रही है, प्लीज़ आ जाओ, ठीक है। तुम्हारे लिए कह रहा हूँ, हमारे पास तो ऑलरेडी जितना हमें चाहिए तो उससे ज़्यादा बच्चे ऑलरेडी हो गए हैं ना। जो हमारा कुछ टारगेट होता है ना कंपनी का कि यार इतने बच्चे Enroll हो जाने चाहिए, हो गया वो कंप्लीट आराम से, बहुत जल्दी हो गया, मतलब एक ही दिन में हो गया। बट हम चाहते हैं कि आप ज़्यादा लोग और दो, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग होते हैं उतनी अच्छी टेस्ट सीरीज बनती है, क्योंकि उतना अच्छा आपका एक्यूरेट परसेंटाइल वगैरह आएगा। अब परसेंटाइल देना है नहीं देना वो हम सोचेंगे कि यार बच्चे कई बार डीमोटिवेट भी हो जाते हैं, तो वो डिपेंड करेगा कि हमें फाइनली क्या लगता है कि बच्चों के लिए क्या उचित है, जो आपके लिए बेस्ट होगा वो हम करेंगे। बट सॉल्यूशन, एनालिसिस, रिपोर्ट, अच्छे क्वेश्चंस विद आंसर की सॉल्यूशन, कौन सा क्वेश्चन गलत किया है, कैसे किया है, वो सब सब कुछ बताया जाएगा। और काफ़ी सारे बच्चे भी हैं, ट्वेंटी फोर्थ मेरे को पहला टेस्ट है, उससे पहले Enroll कर लो, उसके बाद नेक्स्ट टेस्ट एक हफ्ते बाद होगा, और बाद में भी कोई Enroll होना चाहिए तो चलेगा, आपको पहले के टेस्ट विद सॉल्यूशन सब कुछ मिल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। बट यार एक साथ बच्चों के साथ देते तो अलग फील आती है, तो आप अभी जितना जल्दी कर लो उतना बढ़िया है।
courses ले सको तो और बढ़िया है, कोर्सेज लोगे तो आप रिवाइज भी कर लोगे उसके साथ, है ना। तो अभी चार पाँच दिन का आपके पास पीरियड है, अच्छे से पढ़ के देना टेस्ट, है ना। फुल सिलेबस का होगा, पढ़ के दो। ऐसे मान के चलो कि तुम्हारा JEE Main हो रहा है, है ना। हम टेस्ट भी डिजाइन ऐसे करेंगे JEE Main फाइनली हो रहा है, ऐसा सोच के देना है, है ना। और डीमोटिवेट नहीं होना है, उसका टेस्ट देके आप सोचो कि कहाँ गलत हुआ, क्या गलत हुआ। इसलिए मैं लाइव स्ट्रीम एक दिन बात करूँगा ताकि आप लोग उसको पढ़ के समझ लो अच्छे से, है ना। और काफ़ी बड़ी ऑडियंस हो गई वहाँ पे, तो अब तो <laughs> मैं चैनल पे ही उसका डिस्कशन कर लूँगा। पहले मैं ऐप पे करने वाला था, बट मैं सोचा यार कि इतने बच्चे हो ही गए तो यहीं पे कर लेते हैं। तो LIVE Channel पे जाके सब्सक्राइब करो, मैं वहीं पे स्ट्रीम करूँगा, यहाँ पे नहीं करूँगा। यहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारी वीडियो डल चुकी है, ठीक है। तो ये चीज़ होगी। डिस्क्रिप्शन में सबके लिंक दिए हुए हैं, ऐप का लिंक, वेबसाइट का लिंक, चैनल का लिंक सब दिया हुआ है। RBD टफ क्यों होता है यार? RBD टफ इसलिए होता है कि पहले के सारे टॉपिक्स आते हैं, लंबा टॉपिक है और डर बना हुआ है। टॉप मिस्टेक क्या करते हैं, वही कि पहले की चीज़ें पढ़ी भी नहीं आगे बढ़ रहे हैं, कॉन्सेप्ट समझे भी ना आगे बढ़ रहे हैं, ये आपकी मिस्टेक्स हो गई। रिजॉल्व कैसे करना है, रिजॉल्व कैसे करना है, प्रॉब्लम सॉल्विंग नहीं, पहले कॉन्सेप्ट समझो फिर प्रॉब्लम सॉल्विंग पे जाओ। ऑलराइट, सेकंड चीज़, हवा दिमाग से चीज़ निकालो, क्योंकि रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छा है। आपको टाइम लगेगा, डिफिकल्ट टॉपिक है बिल्कुल है, लेकिन रिटर्न में बहुत अच्छा है। आपके JEE Main प्लस एडवांस मिला के छः सात क्वेश्चन आ जाते हैं, तो ये आपको बिल्कुल अच्छे से पढ़ना ही पढ़ना है, है ना। बुक्स रिसोर्सेज में आपकी कोचिंग की शीट, या अगर आप AcadBoost से पढ़ते हो तो यहाँ का मटेरियल बेस्ट है। उसके बाद आपको एच सी ज़रा लगानी चाहिए, इतना दोनों कर लोगे बहुत है, इतना कर लोगे बहुत है। इसके बाद और किसी को चल मच और करना है, इरोडोव लगा लो। ऑलराइट, टॉपिक्स के अंदर इजी टॉपिक्स होते हैं, Moment of Inertia, काइनेमेटिक्स और Angular Momentum Conservation, तीनों टॉपिक्स इजी है। क्वेश्चन भी आ जाता है दोनों से, लगभग दो ढाई क्वेश्चन आ जाएंगे तीनों को मिला के। डायनेमिक्स हो गया आपका और Rolling मोशन है, टफ टॉपिक्स है, ये तब करने जब पहले की चीज़ें क्लियर हो। रिवीजन में मैसिव प्रॉब्लम सॉल्विंग से रिवीजन करना है, मैसिव प्रॉब्लम सॉल्विंग दबा के प्रॉब्लम लगानी है, ये आपका रिवीजन होगा। ऑलराइट, सो I hope मैंने आपको बता दिया। किसी को कुछ और पूछना हो at Kalpit dot Veerwal Instagram पे डीएम करना, लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में यार, है ना, फॉलो वॉलो भी कर लेना, <laughs> ट्वीट वगैरह कर सकते हो, जो भी करना है करना है यार। डिस्क्रिप्शन में रिसोर्सेज वगैरह सब दिया हुआ है, ऐप जाके बिल्कुल देखना, रिव्यू देना, रेटिंग देना, बहुत अच्छा लगता है हमें। टेस्ट सीरीज में एनरोल होना मत भूलना अगर कर सकते हो तो। LIVE Channel सब्सक्राइब कर लेना। Thanks lot. पसंद आई वीडियो तो लाइक करना, इससे आपको और रिकमेंडेशन मिलती है चैनल की। कुछ भी आपका मतलब रिलेटेड वीडियो होती है ना, अगर मेरे चैनल की नहीं भी हो, किसी और ने भी बनाई है ना, अगर सिमिलर वीडियो टेस्ट वगैरह इस पर Rotation पे आपको दिख जाएगी, तो आपकी फीड क्यूरेट होती है, ठीक है। So thanks a lot guys, and bell notification subscribe वो सब कर लो। क्या यार मैं अभी यूट्यूब वाली चीज़ें करने लगा, like share subscribe, but okay thank you.